नहीं हो सकती फासी, होनी चाहिए फासी, फासी हो, शबनम को फासी नहीं होगी, वो बेगुना है ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये वो कमेंट है जो मेरे कमेंट बॉक्स में लोग करते हैं मैं हूँ मनमिंदर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Ambi Speaks मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ, सभी का मैं खेर मगदम करती हूँ और आज एक वार फिर से मैं शबनम की बात करती हूँ कि शबनम अभी फासी से कितनी दूर है देखें कोई प्रातना पत्र या कोई याचिका जब लंबित होती है तो डेथ वारंट जारी नहीं किया जा सकता है एक बात, दूसरी बात देखें का सिरफ दो बार दायर करने का अधिकार होता है एक बार शबनम अपनी याचिका राश्प्रति के सामने प्रस्दूत कर चुकी है जिसे खारीज किया जा चुका है लेकिन अभी उसकी राजिपाल के पास शमजाज का पेंडिंग है चली मैं आपको ये भी बता दू कि शबनम की वकील शिर्यारस्तोगी कैसे बचा सकती है शबनम को कौन-कौन सी दलीले हैं जो शबनम के काम आ सकती है जो शबनम को फासी से बचा सकती है पहली दलील पहली दलील है वो कांड जिसे सोनिया कांड के नाम से जारा जाता है ये हर्याना का हत्या का बहुत बड़ा कांड हुआ था सोनिया कांड ये 23 अगस्त 2021 का मामला है और इसमें विधायक रेलुराम पून्या समेथ 9 लोगों की हत्या कर दी गई थी ये माली जी कि ये काफी हाई प्रोफाइल केस था काफी हाई प्रोफाइल मडर था जिसका आरोप विधायक रेलुराम पून्या की बेटी और दामाद पर लगा था बेटी दावान ने विधायक पूनिया समेत उनकी दूसरी पत्नी कृष्णा, बेटी प्रियंका और बेटा सुनील और उन्ही के बहुष शकुंतला, चार साल के पोते लोकेश और दो साल की पोती शिवानी और मात्र तीन महिने की प्रिती की बेहरहमी से हत्या कर दी थी इस मामले की जाच में दोनों लोगों को दोशी पाया जाता है और हिसार कोट ने फासी की सजा सुनाई इसके बाद हाई कोट ने इस सजा को उम्रकैन में बदल दिया लेकिन जब पूरा मामला सुप्रीम कोट में पहुशता है तो दोबारा से दोनों को फासी की सजा सुनाई लेकिन दया जाचिका के अधार पे उनकी सजा को उम्रकेंद में तब्दिल कर दिया गया है दूसरी दलील जो श्रियरस्तोगी शबनम के मामले में प्रस्तूस कर सकती हैं वो यह है जो कि अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है अभी तक भारत में किसी भी महिला को फासी नहीं दी गई है और शबनम ने अपनी दलील में यह बात भी कही है कि देश में अभी तक किसी महिला को फासी नहीं हुई है और इसके अलावा और भी कई सीरेल किलर हैं, उनका भी नाम दिया गया है, इसमें लाइक रेनुका और सीमा की फासी की सजा तेह हुई थी, मुकरर हुई थी, लेकिन बाद में उनको उम्रकैद में उनकी सजा को तब्दील कर दिया गया है, और सबसे खास बात यह है कि शब्रम ने साथ खून कि है जैसा कि कहा जा रहा है लेकिन उन दोनों बहनों पे 42 बच्चों की हत्या का दोश है दोनों बहने चौबीस साल से पूनी के यर्वदा जेल में बंध है और अभीता के ने सजाने हुई है तीसरी और आखरी जो दलील है वो बहुत दमदार है शबनम ने अपनी याचिका में यह कहा है उसने और याचिका लगाई है क्योंकि उसके पास अभी बहुत सारे वी कल्व हैं उसने य 14 साल के बच्चे का हवाला दिया है जब शम्नम ने इस जगन्य अपराद को अंजाम दिया था तब वो प्रेगनेंट थी और इस बच्चे का जर्नब जेल में होता है और जेल में ही यह बच्चा 6 साल और 7 महीन तक अपनी मा के साथ रहता है बाद में इसको एक बुलंडशे कि उसके पास ये तीन दलीले हैं जिससे वो शबनम को बचा सकते हैं दोस्तों आपको मेरा ये कंडेंड कैसा लगा आप मुझे मेरे कमेंड बक्स में ज़रूर बताईएगा और सबसे खास बात अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भू लograpएत झाल आ रहते हैं तो मेरे फस somewhere रहते हैं पलतः हैं